बच्चों के परवरिश के लिए माबाप ने बड़ा होना जरूरी है इसके बार में मैं आज अभी बातचीत करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर मैं मनोविकार सेख्स रोग सम्मों हूं तथा जैसे नमुक्चत नहीं हूं महराश्ण में पिछले 49 साथ से अकोला में प्रैटिस करो बच्चों की परवरिश करना एक अपने आप में बहुत बड़ा काम होता है देखिए जब बच्चा पैदा होता है तो माबाप का एक दूसरा जनम हो जाता है कोई भी बच्चा अर्थात मैं जबी बूलूंगा कोई बूलेंगी पागल यह से अपने बच्चा उमर से बढ़ते रहता है मगर माबाप उमर से बड़े है उनका आइक्यू ठीक है बुद्धि मता ठीक है इमोशनल कोशन्ट जो है वो कम है मतलब उमर के इसाफ से उनकी उमर होंगी 30 साल 32 साल 35 साल मा की या बाप की मगर मैचुरिटी वाइज दस बारा साल यह सब यह करते हैं और जब वह सब यह करते हैं बेजवाबदार बहुत इममेचुर भीएवियर है इमोशनली अंस्टेबल भीएवियर है तो बच्चे क्या देख रहे हैं बच्चे वही देख रहे हैं कि अपने माबब ऐसे ऐसे है जैसे उसका पिताजी जो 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 से चिला रहा है गुसा कर रहा है इसका मतलब क्या है इमोशनली वो अंस ही है उमर से बड़े है बच्चे से इमोशनल कोशन्ट जो है एक्यू है वो तो 10-12 साल गई है 15 साल का है बच्चे जैसे जगड़ते है तो फिर जबी कोई माबाब मेरे पास में बच्चा लेकि आते हैं तो पहले मैं बोलता हूं कि आपना घर बताओ कैसा है माबाब का सोवा ह बताओ कैसा है यह बच्चा ऐसा बिगड़ गया है यह बताओ घर में ऐसा कोन है ऐसी उसकी परवरीश कैसी हो गई तो बच्चे का इलाज में नहीं करता हूं मैं माबाब का इलाज करता हूं या घर का इलाज करता हूं घर के लोगों का इलाज करता हूं तो कि मूल कारण व उसकी केर लेना पड़ता है परवरिश करनी पड़ती है उसको खिलाना पिलाना उसको प्यार देना तो इसलिए हम कोई कहीं बाहर जा नहीं सकते कहीं कोई नया सीख नहीं सकते कोई कुछ भी नहीं कर सकते हमारे वरक्षाप होते उसमें नहीं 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 आ सकते कि बच्चा अर्वेम अगर बच्चा छोड़ा है तो आपको मैच्वर होना जरूरी है आप वो यह दी लेवल के है तो बच्चो को वैसी परवरिश करेंगे बच्चे की आपको यह वरक्शॉप में जरूरी है यह प्रोग्राम देखना जरूरी है यह जो हम कारेकरम देते अलग अलग वर प्रक्षा उसलेते वो करना जरूरी है ताकि आप मैच्वर बनेंगे, आपका डेवलप्मेंट हो जाएगा, और घर में कौन लिखती जाएगा, घर में वो मा जाएगी जो डेवलप्ट माए, जो मैच्वर माए, जो कुछ तो भी नहीं सिख्के गई है, फिर बच्चा देखो कि अपने आपको कैसा डेवलप्मेंट करना है तो, हवाई जाज में जब आप सफर करते हैं, तो अनॉंस्मेंट होती है, तो पहले बोलते हैं कि यदि ऑक्सिजन का प्रिशर कम हो गया, और ऑक्सिजन मास पहले अपने उपर डालो, पहले अपना जो है, हेल्थ वो देखो, पहले अपने आपको ऑक्सिजन ले लो, बाद में बच्चों को दो, क्योंकि आप बच्चों को देने जाओगे, उसको प्रिप्यारे तो, तो आप मर जाओगे, तो पहले अपने डेवलप्मेंट हैं आप करते हो, आप खुद की परवरिश करते हो, आप खुद की डेवलप भी चली के बड़े हुए है बच्चे का पीछे लगना सुमन किया कि नेखो घृलाओ क पतंब और रहि zajार दी फिरकिक सब्सेशन करने हुआ जा बादे। मिल सबकति हम ढ़ हुए जोग उसको दे देंगे, बचर था की परवरिष का poking बच्च को आप independent नहीं बनाथे बच्चों को dependent बच्चों को buggy बनाथे, अपंग बनाथे All the children ke also strong नहीं बनाते, जो सब REढिमेड दिते रहते, तो बच्चों का डेवल日本 वरिसा हुआ बच्चों को responsive दाना दे नहीं है, discipline घर में नहीं है और फिर बोलते हैं देखो बच्चा आप गांजा पी रहा है, शराब पी रहा है, smoking कर रहा है, मानता नहीं है, बहुत आखरमग बन जाता है, फिक्फाक करता है, हूंगा क्यों नहीं क्योंकि आप कैसे हैं, आप भी तो ऐसी तो यह आप करोगे आपका emotional question बढ़ा होगे तो definitely बच्चे भी अच्छे हो जाएंगे और यह तोफा आपको बच्चों को देना है कमसा तोफा है कि खुद को emotionally balance करने का खुद को develop करने का खुद का transformation लाने का खुद नायने सीखने का ताकि बच्चों को नए माबाप मिलते जाएंगे रोच और यह तोफा बच्चों को देंगे तो बच्चे भी देखो पहुत होशार बनेंगे बहुत अच्छे समस्कारीत रहेंगे और एक आधर शनागरी करके कल हो जाएंगे थैंक यू बेरी मुच्च कर दो